अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के कहकशां बुक का चैप्टर नंबर 15, जिसका नाम है barqe kalisa। क्या नाम है चैप्टर का? barqe kalisa। और ये जो चैप्टर है ये एक नज़्म है, यानी कि कविता है। और कौन सी कविता है, कौन सी नज़्म है? तो ये है ज़रीफ़ाना नज़्म। ज़रीफ़ाना नज़्म किसे कहते हैं? तो वैसा नज़्म, वैसा कविता जिसमें तंज हो, यानी कि कमेंट हो, जिस भी टॉपिक पर वो कविता, वो नज़्म लिखा गया है उस पर कमेंट किया जाए, उसकी अच्छाई और बुराई पर, ठीक है। और वो जो कमेंट किया जाता है वो हंसी मजाक के तौर पर किया जाता है ताकि किसी को मतलब दुख ना पहुँचे, मतलब सीरियस बात ना हो जाए, ठीक है। तो ज़रीफ़ाना नज़्म में हंसी मजाक की बात होती है, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है barqe kalisa, ये भी क्या है, एक ज़रीफ़ाना नज़्म है, ठीक है। और इस चैप्टर के जो राइटर हैं यानी कि मुसन्निफ़ हैं वो है akbar alahabadi, ठीक है। तो मैं इस चैप्टर का barqe kalisa नाम के इस कविता का भी खुलासा करूंगी। सबसे पहले मुसन्निफ़ akbar alahabadi के बारे में जान लीजिए, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है और इसीलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी भी है, ठीक है। तो akbar alahabadi के बारे में जानिए। देखिए, इनका पूरा नाम है अकबर हुसैन, लेकिन इनकी पैदाइश हुई है इलाहाबाद में और इसीलिए ये akbar alahabadi के नाम से मशहूर हो गए। क्यों मशहूर हो गए अकबर akbar alahabadi के नाम से? क्योंकि इनकी पैदाइश किस जगह पर हुई है? इलाहाबाद में, इसीलिए ये akbar alahabadi के नाम से मशहूर हो गए, ये याद रखिएगा, ठीक है। और इनका साल पैदाइश है 1845, ठीक है। akbar alahabadi जो है 1845 में पैदा हुए हैं। इनके दादा यानी कि इनके ग्रैंडफादर का नाम है सैयद फजल मोहम्मद, ठीक है। आगे बढ़िए, इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का नाम है तफज़ुल हुसैन, ये क्लियर हो गया। घर पर उर्दू, फ़ारसी, अंग्रेज़ी, अरबी और रियाजी की इब्तदाई तालीम लिए, ठीक है। घर पर ही akbar alahabadi जो है उर्दू, फ़ारसी, अंग्रेज़ी, अरबी वगैरह की तालीम शुरुआती शिक्षा लिए, ठीक है। अब वकालत का इम्तहान पास किया और वकील बन गए, ठीक है। फिर वो घर पर इब्तदाई तालीम किए, फिर उनको स्कूल में नाम लिखाया और स्कूल कॉलेज में वो पढ़कर आगे चलकर वो वकालत का इम्तहान पास किए और वकालत का इम्तहान मतलब क्रैक करने के बाद वो एक वकील बन गए। और यहाँ तक कि वो वकील के बन वकील बनने के बाद वो जज भी रहे हैं akbar alahabadi, ठीक है, जज, ठीक है। आगे देखिए, अठारह सौ अंठानवे में खान बहादुर के खिताब से नवाजा गया। akbar alahabadi को कब खान बहादुर के खिताब से नवाजा गया? तो अठारह सौ अंठानवे में। ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछ देता है कि akbar alahabadi को खान बहादुर के खिताब से कब नवाजा गया, तो अठारह सौ अंठानवे याद रखिएगा, ठीक है। एक अक्टूबर उन्नीस सौ दस में उनकी बीवी का इंतकाल हो गया। akbar alahabadi की बीवी का, वाइफ का इंतकाल कब हुआ? एक अक्टूबर उन्नीस सौ दस को, ठीक है। अकबर जो है, akbar alahabadi, वो अवध पंच के नौ रत्नों में थे, यानी कि akbar alahabadi को अवध पंच के नौ रत्नों में से में शामिल किया जाता है, उनको शुमार किया जाता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। ज़रीफ़ाना शायरी से मशहूर हुए। देखिए, akbar alahabadi जो है ना वो सबसे ज़्यादा मशहूर हुए, फेमस हुए ज़रीफ़ाना शायरी से, हंसी मजाक वाली, तंज वाली शायरी लिखने की वजह से akbar alahabadi जो है वो फेमस मशहूर हो गए, ठीक है। और akbar alahabadi का इंतकाल यानी कि उनकी मौत हुई है नौ सितंबर उन्नीस सौ को, 9 सितंबर 1921 को वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का akbar alahabadi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब हम लोग इस चैप्टर को समझते हैं। इस नज़्म यानी कि कविता का मैं खुलासा करती हूँ। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए ज़रा इस नज़्म को समझ लेते हैं। नज़्म का टाइटल आप लोगों को मालूम है, बरक़ कलीसा। ठीक है, अब ज़रा इसका मतलब समझिए, आखिर बरक़ कलीसा का मतलब क्या होता है। Firstly we need to understand that what is the meaning of Barqe Kalisa. ठीक है, देखिए कलीसा का मतलब होता है चर्च। चर्च समझते हो ना, जिसमें ईसाई यानी कि क्रिश्चियन लोग जाते हैं इबादत करने के लिए। जिस तरह मुस्लिम लोग जाते हैं मस्जिद में इबादत करने के लिए, हिंदू जाते हैं मंदिर में इबादत करने के लिए, बिल्कुल उसी तरह जो है ईसाई यानी कि क्रिश्चियन लोग जो होते हैं ना, वो चर्च कलीसा में जाते हैं इबादत करने के लिए। ठीक है, तो कलीसा यानी कि चर्च और बरक़ का मतलब होता है बिजली, तो चर्च की बिजली। यहाँ पर इस नज़्म में, इस कविता में चर्च की बिजली एक लड़की को कही गई है जो कि बहुत ही खूबसूरत है और वो उस चर्च में इबादत करने के लिए आती है। ठीक है, लेकिन जो मुसन्निफ़ है akbar alahabadi, वो जाते हैं सिर्फ उस लड़की को देखने के लिए जो कि बहुत बहुत ही खूबसूरत रहती है, और इसीलिए टाइटल दे दिया गया है बरक़ कलीसा यानी कि चर्च की बिजली। और इस नज़्म, इस कविता में akbar alahabadi जो है ना मुसन्निफ़, वो उस लड़की की खूबसूरती बयान की, उसकी तारीफ़ बयान की है, बहुत सारी चीज़ें। चलिए मैं आप लोगों को पढ़कर और खुलासा करती हूँ। ठीक है, वैसे ये लंबा नज़्म है इसीलिए मैं थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा पढ़कर आप लोगों को उसका खुलासा करूँगी। ठीक है, तो देखिए वो लिखे हैं akbar alahabadi कि रात उस मिस से कलीसा में हुआ मैं दो चार, हाय व हुस्न व शोख़ व नज़ाकत व उभार, जुल्फ़ पेचा में व सज धज के बुलाए भी मरीद, क़द राना में व चमखम के क़यामत भी शहीद, आँखें व फितना दौरा के गुनाहगार करे, गाल व सुबह दरख्शा के मलक प्यार करे, गरम तकरीर जिसे सुनने को शोला लपके, दिलकश आवाज़ सुनकर जिसे बुलबुल झपके, दिलकशी चाल में ऐसी के सितारे रुक जाएँ, सरकशी नाज में ऐसी के गवर्नर झुक जाए, आतिश हुस्न से तकवा को जलाने वाली, बिजलियाँ लुत्फ़ तबस्सुम से गिराने वाली, पहलुए हुस्न बेआशूक़ तकरीर में गर्क, तुर्की व मिस्र व फ़िलिस्तीन के हालात में बरक़, पिस गया लुट गया दिल में सकत ही न रही, सुर थे तमकीन के जिस गत में वह गत ही न रही, ज़ब्त के अज़म का उस वक्त असर कुछ न हुआ, या हफीज़ का किया वर्द मगर कुछ न हुआ। ठीक है, ये थोड़ा मैं ज़्यादा पढ़ दी क्योंकि लंबा नज़्म है और टाइम लग जाएगा एक एक कर कर मैं समझाऊंगी, इसीलिए ज़्यादा पढ़ दी। देखिए इस बंद में, इस पूरे लाइन में जो है ना akbar alahabadi बता रहे हैं कि रात, जब उस रात में गया था कलीसा में, चर्च में, तो मुझे उस लड़की, उस मिस से मुलाकात हुई। उस खूबसूरत लड़की का क्या नाम है, मिस नाम है। ठीक है, तो बोल रहे हैं कि मैं जब उस चर्च में गया था उस रात को, तो मुझे उस मिस से मुलाकात हुई, मैं उससे दो चार हुआ, हाय उसकी हुस्न, उसकी नज़ाकत, ठीक है, जुल्फ़ पेचा में, यानी कि मतलब बलखाई हुई उसकी जुल्फ़ है, उसकी बाल, ठीक है, जब वो सज धज कर आई तो ऐसा लग रहा था कि सारे लोग उस पर फ़िदा हो गए। ठीक है, उसकी आंखें इतनी खूबसूरत कि जो है ना देखने वाले भी गुनाहगार हो जाएं। गाल उसकी इतनी खूबसूरत कि फ़रिश्ते भी मतलब उस उसको प्यार करें, ठीक है। गरम तकरीर यानी कि उसका तकरीर, उसका बयान करने, किसी भी बात को बताने का तरीका मतलब ऐसा था कि सुनने वाले भी सुनते रह जाएं। दिलकश आवाज़, उसका आवाज़ इतना खूबसूरत था कि बुलबुल की आवाज़ भी उसके सामने फीकी पड़ जाए, ठीक है। उसकी चाल ऐसी थी कि सितारे भी रुक जाए, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है ना उस लड़की मिस के बारे में वो, वो तारीफ़ बयान किए हैं और बोल रहे हैं कि आतिश हुस्न, अपने हुस्न से तकवा को जलाने वाली, ठीक है, यानी कि उसकी हुस्न से जो शरीफ लोग भी हैं ना वो भी बहक जाएं, ये सारी चीज़ें बता रहे हैं। और बोल रहे हैं कि उसकी उसकी मतलब मिस के तकरीर में जो है ना अक्सर जो उसके बयान में तुर्की, मिस्र और फ़िलिस्तीन की बातें वो किया करती है। वो जो लड़की है मिस, वो सबसे ज़्यादा मतलब उसके बात में तुर्की, फ़िलिस्तीन और एक क्या है मिस्र, तीनों देश का नाम वो लिया करती है, उसके बारे में बताती है। तो ये सारी खूबसूरती देखकर उस लड़की की जो akbar alahabadi यानी कि मुसन्निफ़ है, वो क्या गए, वो क्या बोल रहे हैं कि है मैं पिस गया, मैं लुट गया, मैं बर्बाद हो गया, ठीक है। मैं ज़ब्त के अज़म का उस वक्त असर कुछ ना हुआ, मतलब मैं अपने आप को पूरा रोकने की कोशिश की कि मैं उस लड़की के पास ना जाऊँ, उससे बात ना करूँ, लेकिन मैं अपने आप को रोक नहीं पाया। मैं या हफीज़ मतलब किया, मैं खुदा का नाम लिया ताकि मैं रुक जाऊँ किसी भी हाल में, मतलब उसके पास ना जाऊँ, लेकिन उस वक्त वो कुछ काम नहीं आया। मैं आखिर चला ही गया उस लड़की के पास और जाकर कहा, अब क्या कहें, देखिए आगे मैं पढ़ती हूँ। अर्ज़ की मैंने कि ए गुलशन फ़ितरत की बहार, दौलत व इज़्ज़त व ईमान तेरे कदमों पे निसार, तू अगर अहद वफ़ा बांध के मेरी हो जाए, सारी दुनिया से मेरे क़ल्ब को सीरी हो जाए। शौक़ के जोश में मैंने जो ज़ुबान यूँ खोली, नाज़ व अंदाज़ से तयूरी को चढ़ा कर बोली, गैर मुमकिन है मुझे आस, मुझे उन मुसलमानों से, बुए खू आती है उस कौम के इंसानों से, लन तरानी के यह लेते हैं नमाजी बनकर, हमले सरहद पे किया करते हैं गाज़ी बनकर, कोई बनता है जो मेहदी तो बिगड़ जाते हैं, आग में कूदते हैं तोप से लड़ जाते हैं, गुल खिलाए कोई मैदान में तो इतरा जाए, पाए सामान इक़ामत तो क़यामत ढाए, मुतमईन हो कोई क्यों करके यह है नेक निहाद, है हुनूज़ उसकी उनकी रगों में असर हुक्म जहाद, दुश्मन सब्र की नज़रों में लगावट पाई, कामयाबी के दिल का ज़ार ने आहट पाई। अर्ज़ की मैंने ए लज़्ज़त जा राहत रूह, अब ज़माने पे नहीं है असर आदम व नूह। ठीक है, जब ये मुसन्निफ़ akbar alahabadi उस लड़की के पास गए और उन्होंने क्या अर्ज़ किया, उन्होंने अर्ज़ किया कि ए गुलशन फ़ितरत की बहार, उस लड़की उस मिस को क्या बोल रहे हैं मुसन्निफ़, गुलशन फ़ितरत की बहार, ये याद रखिएगा, ठीक है। और बोलते हैं कि अगर तुम मेरी हो जाओ, सारी दुनिया सा, सभी चीज़ को छोड़कर अगर तुम मेरी हो जाओ, तुम मुझसे मोहब्बत कर लो, तो मैं इस दुनिया में मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मैं अपना सारा इज्जत दौलत ईमान शोहरत सब कुछ तुझ पर निसार करता हूँ, बस तुम मेरी हो जाओ, ठीक है। उस लड़की से ये जाकर बोलते हैं। अब देखिए वो लड़की क्या बोलती है मिस।
मिस नाज व अंदाज से तिजोरी को चढ़ाकर बोलती है, यानी कि नाज व अंदाज में गुस्सा होकर, आँख का भाव चढ़ाकर और गुस्सा होकर बोलती है कि मुझे मुसलमान से बहुत ज़्यादा नफ़रत है, उन मुसलमानों के मतलब शरीर से मुझे खून की बू आती है, वो एक दूसरे को कत्ल करते रहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है ना मिस वो लड़की वो मुसलमानों की बुराई करती है। देखिए क्या क्या बोलती है मुसलमानों को कि ये नमाजी बनकर बहुत बड़ी बड़ी भाषणें देते हैं, गाज़ी बनकर जाकर सरहद पर हमले किया करते हैं, अगर कोई मतलब अच्छाई करे, अच्छा काम करे तो उससे दुश्मनी मोड़ लेते हैं, आग में कूदते और तोप से लड़ जाते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है वो लड़की जो है वो बताती है कि मैं मुसलमान को पसंद नहीं करती, मुसलमान मुसलमान कौम के किसी भी मुसलमान को मैं पसंद नहीं करती। और बोल रहे हैं कि अगर मुसलमान लोगों में से किसी को किसी एक मुसलमान की तारीफ़ कर दी जाए तो भाई वो इतना इतरा जाते हैं कि ज़मीन पर पैर ही नहीं रखते हैं, अपने आप को जैसे कि क्या बादशाही समझने लगते हैं। ये सारी चीज़ें बता रही है, मुसलमान की बुराई कर रही है मिस। तो ये सारी चीज़ें सुनकर जो है ना akbar alahabadi मुसन्निफ़ बोले कि अर्ज़ की मैंने ए लज़्ज़त जा राहत रूह, मतलब akbar alahabadi बोलते हैं कि ए मेरी रूह को राहत दिलाने वाली, अब ज़माने पर कोई असर आदम व नूह नहीं है। अब मतलब अभी के ज़माने में जो मुसलमान हैं, अब के ज़माने में जो है मुसलमान में अब पहले जैसा जज्बा नहीं है। जो पहले मुसलमान में जज्बा था, जो हिम्मत थी, ताकत थी, इंसानियत थी, अब वो अभी के ज़माने के मुसलमान में वो सारी चीज़ें नहीं हैं, वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई है। आगे देखिए लिखे हैं, सजरे तूर का उस बाग में पौधा ही नहीं, गेसवे हुर का उस दौर में सौदा ही नहीं, अब कहाँ जहन में बाकी है बराक व रफरफ, टकटकी बंद बंद गई है कौम की इंजन की तरफ, हम में बाकी नहीं अब खालिद जाबाज का रंग, दिल पे गालिब फ़क़त हाफिज़ शिराज का रंग, या न वनारा तकबीर न वह जोश सिपाह, सब के सब आप ही पर पढ़ते हैं सुभान अल्लाह, जो हर तेग मुजाहिद तेरे अबरू पे निसार, नूर ईमान का तेरे आईना रूह पे निसार, उठ गई सोफ़े खातिर से वह बहस बदवनेक, दो दिले हो रहे हैं कहते हैं अल्लाह को एक, मौज को कोसर की कहानियाँ अब है मेरे बाग के गर्द, मैं तो तहज़ीब में हूँ पीर मगा का शागिर्द, मुझ पे कुछ वजह है ऐताब आपको ए जान नहीं, नाम ही नाम है वरना मैं मुसलमान नहीं, जब कहाँ साफ़ यह मैंने कि जो हूँ साहब फ़हम, तो निकालो दिल नाजुक से यह शबे यह वहम, मेरे इस्लाम को एक किस्सा माजी समझो, हंस के बोली तो फिर मुझको भी राजी समझो। देखिए अब वो बोल रहे हैं akbar alahabadi कि अब आज के मुसलमानों में वो जज्बा वो जुनून नहीं रहा जो कि पहले के मुसलमानों में हुआ करता था। अभी के जो मुसलमान हैं उनमें खालिद जाबाज का रंग भी नहीं है। खालिद जाबाज शायद वो थे जिन्होंने शायद इकतालीस जंग लड़ी थी और उन्होंने इकतालीस जंग लड़ने के बावजूद भी एक भी जंग में उन्होंने हार नहीं मानी थी, ठीक है। तो वही बता रहे हैं कि अभी के मुसलमान में जो है ना वो खालिद जाबाज़ का रंग नहीं है। अभी के जो मुसलमान हैं वो सिर्फ शेर व शायरी किया कर रहे हैं, ठीक है। और अभी के जो मुसलमान हैं उसमें नारे तकबीर का नारा ख़त्म हो गया है, ठीक है। अब वो सिर्फ जो है ना सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह पढ़ रहे हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें बताए हैं कि अब जो मुसलमान हैं उनमें नेकी और बदी का बहस ख़त्म हो गया है। अभी सभी मुसलमान जो है वो अल्लाह को एक मान रहे हैं। पहले के मुसलमान और अभी के मुसलमान में जो फ़र्क है उस फ़र्क को सिर्फ एक समझदार इंसान ही समझ सकता है, ठीक है। और फिर वो अपने बारे में भी बताए हैं akbar alahabadi कि मैं भी जो हूँ, मैं भी अभी के मुसलमान में से एक हूँ, क्योंकि ना तो मेरे अंदर पहले के मुसलमानों के जैसा वो जज्बा है और ना ही पहले के मुसलमानों के जैसा जुनून है, ठीक है। और मैं सिर्फ अभी के मुसलमानों की तरह शेर व शायरी किया करता हूँ, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह पढ़ता हूँ, मेरे अंदर वो नारे तकबीर लगाने की हिम्मत और ताकत नहीं है, ठीक है। ये सारी चीज़ें बता रहे हैं। और फिर वो उस लड़की से मिस से बोलते हैं akbar alahabadi कि ये जो तुम अपने अंदर वहम बैठा कर रखी हो कि मुसलमान जो होते हैं वो कातिल होते हैं, कत्ल किया करते हैं, उनके अंदर से खून की बू आती है, ये अपने दिल से जो वहम है इसको निकाल दो, क्योंकि अभी के मुसलमान जो है पहले के मुसलमान की तरह नहीं है, अभी के मुसलमान जो है वो टोटली चेंज हो चुके हैं, ठीक है। और बताते हैं akbar alahabadi कि ये जो तुम इस्लाम का किस्सा सुनी हो, इस्लाम का ये जो कहानी सुनी हो, ये इसको माजी समझो, गुजरा हुआ ज़माना समझो, अभी ऐसा कुछ नहीं हुआ है, इसको गुजरा हुआ ज़माना समझो, ठीक है। तो ये बात बोलते ही वो जो मिस है, लड़की है, वो हंस कर बोली तो ठीक है, आप मुझको भी राजी समझो, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों का चैप्टर जो है बरक़ कलीसा नाम का ये जो नज़्म है ये कंप्लीट होता है। अब ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। देखिए सवाल स्टार्ट होता है आप बताए से, यानी कि आप लोगों को बताना है। सबसे पहला सवाल है akbar alahabadi किस तरह के शायर थे? तो akbar alahabadi जो है वो एक ज़र्फ शायर थे, हंसने हंसाने वाले शायर थे, ठीक है। तो दूसरा सवाल है अकबर किस पर्चे के नौ रत्नों में शुमार होते हैं? तो अकबर जो है वो अवध पंच के नौ रत्नों में शुमार होते हैं, उनको शामिल किया जाता है, ठीक है। तीसरा सवाल है नज़्म बरक़ कलीसा के खालिक का नाम बताइए। नज़्म ये जो कविता है बरक़ कलीसा, इसके लिखने वाले कौन है? तो akbar alahabadi हैं, ठीक है। चार नंबर सवाल है शायर को मिस कहाँ मिली? ये जो शायर है akbar alahabadi, इनको मिस वो लड़की खूबसूरत लड़की कहाँ मिली? तो चर्च में मिली, कलीसा में, ठीक है। तो आप लोग कलीसा लिखिएगा, चर्च मत लिख दीजिएगा क्योंकि उर्दू में लिखना है ना। पाँच नंबर सवाल है शायर ने उस नज़्म में गुलशन फितरत की बहार किसे कहा है? ठीक है, देखिए क्वेश्चन पूछ दिया है ना, मैं आप लोगों से बोली थी, याद रखिएगा। गुलशन फितरत की बहार akbar alahabadi किसको बोले हैं? तो उस मिस को बोले, उस खूबसूरत लड़की को बोले हैं, ठीक है। और छः नंबर सवाल है दौलत व इज़्ज़त व ईमान किसके कदमों पे शायर निसार करना चाहता है? अपना दौलत, इज़्ज़त, ईमान, शोहरत, हर चीज़ जो है akbar alahabadi यानी कि शायर किस पर निसार कर देना चाहते हैं? तो उस मिस पर, उस खूबसूरत लड़की पर, ठीक है। सात नंबर सवाल है हमले सरहद पे किया करते हैं गाज़ी बनकर, यह बात शायर ने किसके बारे में कही है? ठीक है, तो ये बात मुसलमानों के लिए कही गई है। आठ नंबर सवाल है अब ज़माने पे नहीं है असर आदम व नूह, यह बात उस नज़्म में किसने किससे कही है? ये बात जो है ना akbar alahabadi यानी कि शायर ने उस मिस से कही है, ठीक है। शायर बोले हैं कि अब नहीं है आ, मतलब अभी के ज़माने में नहीं है असर आदम व नूह, अभी के ज़माने में जो मुसलमान हैं पहले के मुसलमानों के जैसा वो इंसानियत, वो आदमियत नहीं है, ये सारी चीज़ें बताए हैं। ठीक है, अब बात आती है मुख्तसर गुफ्तगू की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की, जिसमें आप लोग को चार पाँच सेंटेंस में आंसर लिखना होता है। सबसे पहला सवाल है, akbar alahabadi ने अपनी नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा क्यों रखा? akbar alahabadi जो है ये अपने नज़्म यानी कि कविता का टाइटल बर्क़ कलीसा क्यों रखा, तो मैं आप लोगों को बताई और आप लोग खुद से लिखेंगे ये। चलिए दूसरा सवाल है, मिस ने मुसलमानों के बारे में इस नज़्म में किन ख़यालात का इजहार किया है? ये जो मिस है, खूबसूरत लड़की है, इस कविता में मुसलमानों के बारे में क्या बताई है, उसका क्या ख्याल है मुसलमानों के बारे में, ये आप लोगों को बताना है। ठीक है, तीसरा सवाल है, इस नज़्म में शायर ने मिस के रूबरू मुसलमानों के बारे में क्या कहा है। ठीक है, ये जो ये जो कविता है बर्क़ कलीसा, इस कविता में जो शायर है akbar alahabadi, ये मिस से क्या बताया है? मिस तो सबसे पहले बुराई की है मुसलमानों की, बुराई सुनने के बाद akbar alahabadi क्या बताए हैं, उस मिस से क्या बताए हैं, क्या कहे हैं, ये बताना है आप लोगों को। तो मैं बताई ही कि यही चीज़ बताए हैं akbar alahabadi कि अभी के मुसलमानों में वैसा जज्बा, वैसा जुनून नहीं है जो पहले के मुसलमानों में हुआ करता था। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का जवाब। चलिए चार नंबर सवाल है, शायर की किस बात पर मिस हंस कर हंस कर नहीं बोलती है, उस मौके पर वह शायर से क्या कहती है? शायर के किस बात पर जो मिस है, खूबसूरत लड़की है, वो हंस कर नहीं बोलती है और उस मौके पर क्या कहती है ये? तो देखिए, शायर जब बोलता है कि ए, मतलब akbar alahabadi बोलते हैं कि ए गुलशन फ़ितरत की बहार, अगर तुम सब कुछ छोड़कर मेरी हो जाए तो मुझे इस दुनिया में कुछ भी नहीं चाहिए, मैं अपना इज़्ज़त, ईमान, शोहरत, दौलत सब कुछ तुझ पर निसार करता हूँ। ये जब अर्ज़ करते हैं akbar alahabadi, तो उस वक्त जो है मिस जो है वो खूबसूरत लड़की, वो हंस कर नहीं, वो गुस्सा, वो वो त्यूरी चढ़ा कर बोलती है कि मुझे मुसलमानों से नफ़रत है। ठीक है, तो उस वक्त हंस कर नहीं बोलती, वो गुस्सा होकर और त्यूरी चढ़ा कर बोलती है कि मुझे मुसलमानों से नफ़रत है क्योंकि मुसलमानों के अंदर से खून की बू आती है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। पाँच नंबर सवाल है, नज़्म नज़्म बर्क़ कलीसा के ज़रिए शायर हमें क्या बताना चाहते हैं? नज़्म ये जो बर्क़ कलीसा है, इसके ज़रिए जो शायर हमें क्या बताना चाहते हैं? यही बताना चाहते हैं कि अभी के जो मुसलमान हैं वो बिल्कुल चेंज हो गए, टोटली चेंज हो गए, क्योंकि पहले के मुसलमान में वो जज्बा था, वो जुनून था। ठीक है, पहले के ज़माने में नारे तकबीर का नारा लगता था, अभी के ज़माने में जितने भी मुसलमान हैं वो सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह करते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। यही चीज़ बताए इस नज़्म में कि अभी के मुसलमानों में पहले जैसा वो जज्बा, वैसा जुनून नहीं है। ठीक है, अब बात आती है तफसीली गुफ्तगू की, यानी कि तफसील से लिखने वाली बात, जिसमें आप लोगों को लंबा चौड़ा लिखना पड़ता है। चलिए, पहला सवाल है, नज़्म बर्क़ कलीसा का खुलासा तहरीर कीजिए। ये जो कव, ये जो कविता है बर्क़ कलीसा, इस कविता, इस नज़्म का आप लोगों को खुलासा बयान करना है कि इस नज़्म में akbar alahabadi क्या क्या बताए हैं। ठीक है, अब देखिए दूसरा सवाल है, akbar alahabadi की शायरी के मुताल्लिक़ आप क्या जानते हैं, बताइए। akbar alahabadi जो कि शायर है वो किस तरह की शायरी किया करते हैं, लिखते हैं, उनके शायरी से रिलेटेड आप लोगों को बताना है लंबा चौड़ा। ठीक है, तो ये आप लोग लिख लेंगे। तीसरा सवाल है, नज़्म बरक़ कलीसा के शायराना खूबियाँ वाज़ेह कीजिए। यहाँ पर जो बरक़ कलीसा नाम का ये नज़्म है, ये कविता है, इस कविता का आप लोगों का खूबियाँ, विशेषताएँ बताना है, फीचर्स बताना है, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का जो चैप्टर नंबर 15 है वो क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट होता है। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा और जो कुछ भी मैं समझाई अगर आप लोगों को समझ में आया तो लाइक और शेयर तो बनता है। वीडियोज़ को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।